सर होता है सर, ये देखो क्या होता है कि जब आदमी को बीमारी लगती है ना तो क्योर होने के हिसाब से वो कई सारे दिमाग में प्रश्न आते हैं।
हाँ, बट होता ऐसे है कि सौ लोग एक चीज़ बोल रहे हैं और एक डॉक्टर शैलेश देशपांडे ऑपोजिट बोल रहा है, तो आप उसके ऊपर विश्वास कैसे रखोगे?
जी बिल्कुल। जी। कैसे रखोगे? राइट right, nature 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 nature.
और नेचुरल है, इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है। तो फिर उन्होंने और उनके बेटे ने, एंड I really remember उस दिन उनके जो एक्सप्रेशंस थे, इतने दिनों के बाद वो स्टेज पे खड़े हो गए थे, स्क्रीन के सामने थे, तो वो जो शरद जी का एक्सप्रेशन था, that is unforgettable.
जी। जी। Sir उनके लिए वो तो एक पुनर्जन्म था।
वो तो इसके ऊपर ही can comment, मैं नहीं बोलूँगा ऐसे।
जी जी, नहीं नहीं नहीं, मतलब मैं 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 बोल सकता हूँ कि क्या होता है, सबसे बड़ी बात बोलता हूँ आपको, एक जो आर्टिस्ट होता है उसके लिए ऑडियंस की जो ताली होती है सर, उसके लिए वो अनमोल है।
हाँ। हाँ।
वो मतलब उसके जैसी कोई चीज़ ही नहीं है अभी तक बनी नहीं। ईश्वर ने जो ऑडियंस के थ्रू जो भी कुछ रिप्लाई आता है तो उसके लिए आदमी जीता है, आर्टिस्ट जीता है।
हाँ।
और आपने ऐसे आर्टिस्ट को जो मतलब पूरा के पूरा बस खत्म हो गया अभी, उसको आपने खड़ा किया।
हाँ।
हेलो, नमस्कार करता हूँ देवी और सज्जनों, मैं हूँ Shashikant Pedwal और हॉट सीट पर आज हम स्वागत करने वाले एक ऐसे व्यक्ति का। देवी और सज्जनों, एक बात आपको बताना चाहता हूँ, जीवन में एक ऐसी बीमारी है जिसका नाम सुनते ही पैरों की जमीन खिसक जाती है। ऐसा लगता है कि बस जीवन खत्म हो चुका है, अब अंत ही अंत नजर आता है, जिसका नाम है कैंसर। जी हाँ देवी और सज्जनों, जब भी ऐसा लगता है कि किसी डॉक्टर ने कहा कि भाई साहब आपको कैंसर हो गया है, तो वहीं जीवन खत्म ऐसा लगता है। लेकिन देवी और सज्जनों, उस वक्त हमारे दिमाग में कई सारे विचार आते हैं, कई सारे दोस्त हमें सजेशन देते हैं कि भाई साहब आप एलोपैथी के पास जाइए, होम्योपैथी के पास जाइए, कोई कहता है कि आप आयुर्वेदिक का ट्रीटमेंट कीजिएगा। लेकिन देवी और सज्जनों, ट्रीटमेंट क्या करना चाहिए, सही ट्रीटमेंट क्या है, आज मैं ऐसे व्यक्ति से आपको मिलाने वाला हूं जिन्होंने कई सारे पेशेंट को क्योर किया है। जी हां, जिनका नाम है डॉक्टर शैलेश देशपांडे। सर नमस्कार करते हैं आपको। शैलेश जी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि और एक बात पूछना चाहता हूं, क्या वाकई आप इतने सालों से काम कर रहे हैं? कितने साल हो गए आपको इस फील्ड के अंदर?
तो पैंतीस साल हो गए मेरी प्रैक्टिस को।
प्रैक्टिस को 35 साल कंप्लीट हो गए।
प्रैक्टिस को पैंतीस साल हो गए।
क्या बात। और सर, क्या आपके पिताजी भी डॉक्टर थे या क्या है आपकी हिस्ट्री क्या है?
नहीं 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 नहीं, बहुत कॉमन से बैकग्राउंड से आता हूँ। पिताजी गवर्नमेंट सर्वेंट थे, अ, मेरी माँ लाइब्रेरियन थी और एक गवर्नमेंट क्वार्टर में रहते थे हम लोग।
जी। अच्छा,
मेरी पहली पढ़ाई जो है वो कॉरपोरेशन के स्कूल में हुई है पूरी।
क्या बात है।
हाँ हाँ।
एब्सोल्युटली पूना कॉरपोरेशन के स्कूल में मेरी पढ़ाई हुई है। जैसे पतरे के स्कूल में हम पढ़े हुए लोग हैं।
अरे अरे
बैठने के लिए तो बेंच भी नहीं थे, ऐसे नीचे जो फली रहती है उसके ऊपर बैठते थे।
जी जी, उस वक्त तो जी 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 जी।
तो उस टाइप के स्कूल में मेरी पढ़ाई हुई है। फिर जाके पूना में आरसीएम गुजराती कॉलेज में से मैंने जूनियर कॉलेज की, फिर लोकमान्य मेडिकल कॉलेज से मेडिसिन किया और उसके बाद 89 में मैंने प्रैक्टिस शुरू किया।
जी। ओह। जी। डॉक्टर साहब, आप होम्योपैथी के अंदर जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं, पैंतीस साल से आप ये काम कर रहे हैं। मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि अभी तक पैंतीस साल में कितने लोगों का ट्रीटमेंट आपने किया है?
लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा, Fifty thousand people.
Fifty thousand people. ओह sir, पचास हजार ये काफ़ी बड़ा आंकड़ा हो जाता है।
हाँ, सिर्फ कैंसर का नहीं, इसमें काफ़ी सारी बीमारियाँ आती थी, आती है, बट टोटल सब मिला के फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा पक्का।
जी, इतने जी जी, क्या बात है। डॉक्टर साहब, एक बात पूछना चाहता हूँ, कितने लोग इसमें मतलब क्योर हो जाते हैं?
जहाँ तक कैंसर का सवाल है, उसमें हम क्योर इस शब्द का प्रचार नहीं करते, स्टेजेस रहते हैं।
जी। अच्छा। जी जी जी।
क्योंकि कैंसर में ऐसा है कि सिर्फ आपका रिपोर्ट नॉर्मल आ गया, इसका मतलब ये नहीं होता कि आप पूरे ठीक हो गए, आप क्योर हो गए।
हम्म। अच्छा। ओके।
तो पहले तो रहता है इम्प्रूवमेंट, और हम सबको एक फ़र्क समझ लेना चाहिए कि इम्प्रूवमेंट अच्छा लगना और जड़ से बीमारी का अच्छा होना, ये दो चीज़ों में बहुत सारा अंतर है।
जी। जी। अच्छा।
तो कैंसर के बारे में एक अलग-अलग कैंसर के लिए अलग-अलग डब्ल्यू एच ओ के रूल्स है, बट मेनली इन जनरल अगर हम लोग एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम से देखेंगे तो लगभग पाँच साल कंसिस्टेंटली किसी आदमी को कैंसर की कोई तकलीफ नहीं है और उसके सब रिपोर्ट्स पूरे के पूरे नॉर्मल है कंसिस्टेंटली फॉर फाइव इयर्स, तो फिर हम लोग वो जो हाई रिस्क ग्रुप रहता है कैंसर का, उससे उसको बाहर निकालते हैं।
जी। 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 अच्छा। जी। ओके।
तो फिर हम कहेंगे कि उसको कैंसर होने के चांसेस या वही कैंसर वापस आने के चांसेस, रिलैप्स होने के चांसेस उतने ही है जितने कि एक आम आदमी को है।
जी, मतलब हम कह सकते हैं कि अभी कैंसर से वो बाहर आ चुका है।
हाँ,
जी, मतलब उसने हर साल एक टेस्ट करनी पड़ेगी उसको, राइट?
हाँ, वो डिपेंड्स कौन सा कैंसर है उसके ऊपर है, उसका फ्रीक्वेंसी क्या रहेगा इन्वेस्टिगेशन का।
जी जी। सर, आप इतने सालों से आप काम कर रहे हैं, कभी ऐसा होता है कि कई सारे बड़े आर्टिस्ट भी आपके पास आते हैं, कई सारे वी वी I P लोग आते हैं, तो ऐसा एक प्रेशर भी होता है कि अरे यार पेशेंट तो आया है बड़ा के पास, उसको ऐसा लगता है कि बस मैं अभी डॉक्टर के पास जा रहा हूँ तो डॉक्टर साहब ट्रीटमेंट करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपके ऊपर ही प्रेशर होता है कि यार जिसका जितना विश्वास आपके ऊपर रखा है तो विश्वास कायम रखने के लिए और वो ट्रीटमेंट 100% आप कोशिश करते हैं कि उसका 100% उसका ट्रीटमेंट होना चाहिए, वो फिर से वो चल फिर सकता है।
हाँ, हम्म।
तो सर ऐसा कभी किस्सा कोई याद आता है आपको कि कुछ ऐसे आ, कोई डरा हुआ पेशेंट आया आपके पास और आपको उस, उसने और आपने उसको क्योर किया है।
नहीं, लगभग हर एक पेशेंट के साथ हमारा ऐसा ही होता है।
जी, कोई सेलिब्रिटी है सर ऐसी कोई फ़िल्म इंडस्ट्री की?
अभी हाँ, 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 लगभग हर एक पेशेंट के साथ हमारा ऐसा ही होता है, क्योंकि बेसिकली हमारे पेशेंट जो हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं वो ऐसे कभी नहीं होता उसका कैंसर समझ में आया आ गया हमारे पास, ऐसे कभी नहीं होता।
जी। जी।
तो हमारे पास आने से पहले कम से कम पचास लोगों को तो वो कंसल्ट कर चुका होता है।
जी।
तो इतनी दुनिया का डर भरा हुआ होता है उसके दिमाग में, और दूसरा है दुनिया भर की दवाइयाँ उसने ली रखी रहती है।
जी। जी।
तो हमारे पास, हमारे सामने ये दो चैलेंजेस है। एक तो ये उनसी उसकी मानसिकता जो है पूरी पूरी निगेटिव हो जाती है। जैसे आपने बताया कि वो कैंसर का डर है, यहीं पर वो आदमी पूरा के पूरा नीचे जाता है, धंस जाता है, और उसके ऊपर ये लोग उसके ऊपर मिट्टी डालते रहते हैं।
100% जी। बिल्कुल, बिल्कुल सही है। जी।
तो इससे एक तो उसको ऊपर निका, निकालना, यानी मैं कितना भी बोलूँ उसको कि नहीं तुम अच्छे हो जाओगे, तो लोग कितनी बार विश्वास नहीं करते।
जी। सर एक बात पूछना चाहता हूँ आपको, जैसे कोई पब्लिक फिगर हो, कोई आर्टिस्ट हो, तो ऐसा कोई वाकया है आपके जीवन में कि जो जब आपके पास आया हो तो पूरा डरा हुआ है और उसके बाद में आपने उसको क्योर किया, बहुत खुश हो गए, ऐसा कोई सेलिब्रिटी या कोई वीवीआईपी व्यक्ति?
हम्म। नहीं, एक तो जहाँ तक डर की बात है, ये सिर्फ वीवीआईपी को या किसी सेलिब्रिटी को ही नहीं लागू होता, इट अप्लाइज टू एवरीबडी.
जी। जी। जी।
कोई भी पेशेंट जब मेरे पास आता है, उसको जब कोई बताता है, किसी डॉक्टर ने उसको बताया हुआ होता है कि तुम्हारा कैंसर हो गया है, तुम्हारा तुमको कैंसर हो गया है, तो वो वहाँ पर ही पूरा धंस जाता है।
जी।
दूसरा, हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं वो ऑलमोस्ट लास्ट स्टेज में ही आते हैं। ऐसा रेयरली होता है, बहुत रेयरली होता है कि किसी ने कैंसर डायग्नोस हो गया और वो इमीडिएटली आ गया, ऐसा बहुत रेयरली होता है, हार्डली पॉइंट वन परसेंट।
अच्छा। Okay.
तो ऑलमोस्ट एवरी वन जो हमारे पास आते हैं वो इसी स्टेज में आते हैं कि सब लोगों ने उनको डराया हुआ है, कम से कम पचास लोगों को उन्होंने ऑलरेडी कंसल्ट किया हुआ है, सब लोगों ने उनको जो भी निगेटिव पॉसिबिलिटीज़ है वो बताई हुई है, और हमारे पास जब आते हैं तब तक तो ऑलमोस्ट सबने हाथ खड़े कर दिए होते हैं कि अब इसके आगे मैं कुछ नहीं कर सकता, या तो फिर जो करना है वो वो पेशेंट अफोर्ड नहीं कर सकता, या तो हार्ट के ऊपर परिणाम हो जाएगा या किडनी के ऊपर परिणाम हो जाएगा या कोई और प्रॉब्लम, तो फिर इसके चलते उसका वो आगे का ट्रीटमेंट हो नहीं सकता।
हम्म। जी। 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 जी, जी। जी।
तो ऐसी सिचुएशन में पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, सबने उसको ऑलरेडी डराया हुआ होता है और उसको लगभग ये एश्योरेंस रहता है, उसकी उसके दिमाग में ये पूरा पूरा पक्का हो चुका होता है कि अब इसके ऊपर कोई उपाय नहीं है।
जी, जी।
तो मोस्टली जो आते हैं वो तो इसी स्टेज में आते हैं कि चलो अब कुछ तो भी होता है, अगर होता है तो देख ले, कर ले, ट्राई कर ले, इसी स्टेज में आते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो उस मानसिकता से उसको निकालना। और दूसरी बाजू है उसकी बीमारी, तो उसकी बीमारी के ऊपर, बीमारी के लिए उसने ऑलरेडी कितनी सारी चीज़ें ट्राई कर ली होती है, कितनी सारी चीज़ें ट्राई कर ली ली होती है, तो वो ऑलरेडी एक पूरा ना ऐसे गुच्छा बन गया होता है, क्लस्टर होता है वो, तो उससे उसको क्लियर करके बाहर निकाल निकालना, ये दोनों चीज़ें मेरे सामने एक चैलेंज होता है।
हाँ, बिल्कुल। जी। हाँ। हम्म। जी, सही बात है क्योंकि क्या है कि हर इंसान जो होता है, दोस्त होते हैं, रिलेटिव होते हैं, वो बोलते हैं अरे यार अमेरिका का है डॉक्टर, ये इसका डॉक्टर है, उसका डॉक्टर है।
हाँ।
तो अलग-अलग राय होती है, तो उस राय के ऊपर वो आगे बढ़ना चाहता है।
एब्सोल्युटली।
जी।
और जैसे आप एग्जाम्पल लेंगे शरद पोंक्षे जी का लीजिए, तो जब वो आए थे, हाँ जी, जब वो आए थे तो ऐसी ही उनकी हालत बहुत ख़राब थी, बहुत ख़राब थी।
जी हाँ, वो बहुत ही अच्छे एक्टर हैं। जी। जी।
उनका कीमोथेरेपी हो चुका था और उसके आगे का ट्रीटमेंट जैसे मैंने बताया उनको देना पॉसिबल नहीं था।
अच्छा। जी।
उनका लीवर डैमेज होने लगा था, तो उसके आगे का ट्रीटमेंट नहीं कर सकते थे।
जी।
पूरा जो ये तो मैं जो उन्होंने बताया हुआ है वो मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ
जी, जी, जी।
कि पेट में पाँच छः लीटर पानी भरा हुआ था उनके जब मेरे पास आए थे, और पैर इतने सूजे हुए थे, पूरा नहीं, बहुत बहुत ख़राब कंडीशन थी ओवरऑल, बहुत ख़राब कंडीशन थी।
अरे बाप रे! जी। खराब कंडीशन जी, जी।
और मुझे याद है, डिस्टिंक्टली याद है, जब पहली बार मेरे पास आए वो, तो ये उनकी हालत थी।
जी।
और यानी फिज़िकल फिटनेस आप बोलेंगे तो ज़ीरो, ठीक है।
ज़ीरो, ओह!
और वहाँ पर फिर हमने बात की, मैंने पूरा सब उनका जो असेसमेंट है वो किया और कैलकुलेशन जो किया तो मेरे जजमेंट के हिसाब से वो इम्प्रूव होने चाहिए थे। तो मैंने उनको बताया अकॉर्डिंगली कि आप इम्प्रूव हो जाएंगे, don't worry.
100% fit आपके सामने दिन में 15 घंटे काम कर रहा हूं, उसकी वजह डॉक्टर शैलेश देशपांडे और उनकी ट्रीटमेंट है। बहुत ही पॉजिटिविटी है उनके बोलने में और ट्रीटमेंट में। और जब भी उनसे कोई भी मरीज मिलता है तो वो सिर्फ बात करके ही तंदुरुस्त होने शुरू हो जाता है। और फिर मैंने काफ़ी सारे मराठी के एक्टर्स को उनके पास भेजा, अतुल परचुरे हो या सुप्रसिद्ध डायरेक्टर महेश मांजरेकर हो या काफ़ी सारे लोगों को मैंने उनको उनके पास भेजा और आज सारे बहुत ही तंदुरुस्त है और ट्रीटमेंट से बहुत पहले जैसे वापस दिन में 15-16 घंटा हम लोग वापस काम कर रहे हैं। तो आज जो कुछ भी मैं हूँ उसकी वजह है doctor Shailesh Deshpande, cancer homeopathy specialist. Thank you doctor, thank you.
तो उनको एक किसी डॉक्टर ने बताया होगा कि भाई अभी आपका अ, कितना अ, दिन बचे हैं या फिर आप क्योर होंगे या नहीं?
हाँ, लगभग वैसा ही था, लगभग वैसा ही था।
जी।
भले क्लियरली बोला था नहीं बोला था मुझे पता नहीं, बट लगभग वैसा ही था।
अच्छा। अच्छा। जी।
तो आ, लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि उनके पास बहुत सारा कंफ्यूजन था, जैसे आपने बताया कि बहुत कंफ्यूज थे।
अच्छा। जी, जी, जी। सर होता है सर, ये देखो क्या होता है कि जब आदमी को बीमारी लगती है ना, तो वो क्योर होने क्योर होने के हिसाब से वो कई सारे दिमाग में प्रश्न आते हैं। तो अभी हर प्रश्न का सवाल अपने पास नहीं होता है, तो वो कंफ्यूज हो ही जाता है।
हाँ, बट होता ऐसे है कि सौ लोग एक चीज़ बोल रहे हैं और एक डॉक्टर शैलेश देशपांडे ऑपोजिट बोल रहा है, तो आप उसके ऊपर विश्वास कैसे रखोगे?
जी बिल्कुल। जी। कैसे रखोगे? राइट right.
और नेचुरल है, इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है।
Nature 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 nature.
तो फिर उन्होंने और उनके बेटे ने बहुत सारा डिस्कशन किया।
जी। जी।
ऐसे रेडीली मेरे ऊपर विश्वास नहीं हुआ उनको मेरी बात पर, तो फिर उन्होंने डिस्कशन किया, फिर मुझसे फिर आके बात की, फिर उसके बाद जाके उन्होंने ट्रीटमेंट चालू कर दी।
जी।
एंड then उसके बाद वो धीरे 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 इम्प्रूवमेंट करते चले गए। लेकिन कैसे होता है इन बीमारियों में, ऐसे नहीं होता जैसे आपका सर्दी बुखार में होता है कि कल कल सर्दी बुखार हो गया, आज दवाई दे दिया, कल बुखार चला गया।
हो गया, ऐसा नहीं होता है।
ऐसा इन बीमारियों में नहीं होता, काफ़ी सारी चीज़ें होती है।
नहीं होता है, नहीं होता है। जी।
अब चूंकि हम डॉक्टर हैं, हमको पता है, हमारे साइंस के ऊपर हमारा कमांड है, तो हमको पता है कि ये जो चीज़ चल रही है ये बराबर चल रही है।
बिल्कुल है।
जैसे देखिए, कोई बीमारी होती है तो बीमारी होते वक्त आपके शरीर में कितने सारे बदलाव आते हैं।
हाँ।
कोई भी बीमारी एक दिन में नहीं होती और एक दिन में जाती नहीं, तो कितने सारे बदलाव होते जाते हैं।
बिल्कुल होते हैं। नहीं होती है। बिल्कुल है। जी।
वैसे ही जब बीमारी ठीक होती है तब भी आपकी शरीर में कितने सारे बदलाव हो जाते हैं।
हम्म। ओ।
तो ये नहीं होता कि दर्द होने तक तो ठीक है, चलो शुरू धीरे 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 दर्द चालू हो गया और दर्द जाने के लिए एकदम से चला गया, ये नहीं होता।
जी। ऐसा नहीं होता है।
तो जब वो रिवर्सल होता है उस वक्त भी कुछ ना कुछ चेंजेस आपको आएंगे।
हम्म। आए जी।
तो ये तो आपके डॉक्टर को पता है, स्पेशली होम्योपैथ को, कि ये होना चाहिए and he is on right path.
जी जी। अच्छा।
क्योंकि आपको ये देखना है, आप रिकवरी हो रहा है पेशेंट का तो एक पाथ है कि नहीं है।
हम्म।
एक पाथ अगर वो फॉलो कर रहा है तो वो बराबर उससे बाहर निकलेगा, अगर वहां पर गलत जा रहा है तो ये अगला कॉम्प्लिकेशन में जाने वाला है।
जी। निकलेगा, राइट। जी।
तो वो एक असेसमेंट बहुत ज़रूरी है। तो जैसे मैंने बताया कि उनके ऊपर हम वो वॉच रख रहे थे, तो उनको तो लग रहा था अरे ये नया क्या हो गया, अभी ये तो कल नहीं था, ये आज कहाँ शुरू हो गया, ये तो परसों नहीं था, ये कहाँ आज शुरू हो गया, बराबर है।
जी। जी। बिल्कुल।
तो वहां पर कन्विंस करो कि नहीं ये होने दो आप, वेट, इसमें कुछ नया नहीं हो रहा है, आप रुकिए, क्योंकि ये हमारे पास कंसेप्ट ही नहीं है।
हम्म हम्म। ओके। जी जी जी। जी।
उसमें था कि एक उनका नाटक था, मराठी नाटक था, हिमालयाची सावली, और वो शायद वो प्रोड्यूसर या उसके जो भी ऑर्गेनाइजर्स थे वो उनके लिए रुके हुए थे।
अच्छा। जी।
वो नाटक नया लॉन्च करना था और उनके लिए, शरद जी के लिए रुके हुए थे कि हमको ये नाटक आपको लेके ही करना है,
तो दूसरा आर्टिस्ट नहीं लेना है उनको, सिर्फ शरद पोंक्षे ही होना।
दूसरा दूसरा आर्टिस्ट नहीं लेना है, हमको वही आपके साथ ही ये प्रयोग करना है।
अच्छा।
उन्होंने तो पहले बता दिया था कि ऐसे ऐसे बीमारी हो गया है तो अभी नहीं कर सकता मैं।
हम्म हम्म।
तो उन्होंने बोला नहीं आप अच्छे हो जाओ फिर उसके बाद ही हम करेंगे। तो वो लॉन्चिंग उन्होंने पूरा रख दिया था।
क्या बात है।
फिर जैसे वो इम्प्रूव होने लगे तो मुझे उन्होंने पूछा कि अभी नाटक में ऐसे ऐसे काम करना है।
जी। हम्म।
तो मैंने बोला आप काम कर सकते हो, क्योंकि अब वापस यहाँ पर मेरे सामने वही सवाल था।
जी, सही बात है।
हाँ, क्योंकि एक आर्टिस्ट है, उसके लिए स्टेज पे परफॉर्म करना is oxygen,
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
बराबर है।
बिल्कुल।
तो तो फिर मैंने बताया हाँ करिए आप। तो मुझे लगा थोड़ा टाइम मिलेगा, बट उन्होंने तो हार्डली उसके बाद दो तीन हफ्ते के हफ्ते के अंदर अंदर उन्होंने पूछा मुझे कि अभी हम लोग उसका जो प्रीमियर शो है, उस ड्रामा का ड्रामा था और उसका प्रीमियर शो है, उसका हम लोग फर्स्ट एडवर्टाइज रिलीज कर रहे हैं, हम करें क्या?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
मैंने बोला अरे बाप रे। तो मैंने बोला फिर फर्स्ट शो कब होगा? बोले तीन हफ्ते में।
सर ये आपके लिए भी बड़ा चैलेंज है ना ये,
अरे हाँ, एब्सोल्युटली बहुत बड़ा चैलेंज था, बहुत बड़ा चैलेंज था।
क्योंकि आ, अगर आप कहते हैं कि ये कंप्लीट हो जाएगा, मतलब हो जाएगा, और अगर नहीं होता है तो फिर
हाँ, करेक्ट, हाँ।
सामने वाला आदमी डूब जाएगा। जी।
तो फिर लिटरली हमने फिर मैंने बोला हाँ छोड़ दीजिए।
जी।
वो बोले देखिए डॉक्टर साहब फिर भी आप देख लीजिए, अगर आप चाहिए तो मैं एक महीना आगे कर सकता हूँ इसको पुश।
हम्म, हम्म। कर सकते, बिल्कुल, जी, जी।
मैंने बोला नहीं नहीं आप करिए। तो फिर उसके बाद जो हमने जोर लगाया, जो ट्रीटमेंट लगाई हमने, तो हमने प्रैक्टिकली एक चार्ट बनाया था।
हम्म। अच्छा।
जैसे क्योंकि जैसे उन्होंने वो एडवर्टाइज रिलीज कर दिया कि इस दिन हम लोग ओपन कर रहे हैं ये ड्रामा, फर्स्ट शो इस दिन यहाँ पर होगा, टिकट बेचे गए, सब हो गया।
जी। जी।
तो फिर वो भी वो उसमें काफ़ी सारे लोग इन्वॉल्व हो गए, तो उनको खड़ा करना था किसी भी हालत में।
जी।
फिर हमने एक शेड्यूल बनाया, क्योंकि तब तक मैंने उनको उस ड्रामा के प्रैक्टिस के लिए जाने के लिए अलाउ नहीं किया था, कंप्लीटली घर पे ही पूरा रेस्ट दिया था और खाने पीने में काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस थे।
हम्म। अच्छा। जी, जी। ओके।
फिर हमने रिस्ट्रिक्शंस तो खाने पीने के कंटिन्यू किए, बट उनको प्रैक्टिस अलाउ किया, प्रैक्टिस अलाउ किया।
अच्छा।
फिर प्रैक्टिस में ऐसे बताया था उनको कि जहाँ पर आपका प्रैक्टिस होता है ना, वहाँ पर एक बाजू में बेड लगाओ, तो आपका जितना एंट्री है उतना काम आप करोगे और जाके वापस सो जाओगे।
अच्छा।
आपको अच्छा भी लग रहा है, आप बैठोगे नहीं, आप कुर्सी पे नहीं बैठोगे, आप लेटोगे ही।
ओके। बिल्कुल बेड पर। ओह!
और इस हालत में, इस हालत में फिर जो फर्स्ट ड्रामा था उसके लिए शरद जी खड़े हो गए
हाँ। क्या बात है यार sir, great।
and he appreciated, he appreciated. यानी ये एक चीज़ रहती है हमारे लिए, तो ये बड़ा सर्टिफिकेट है हमारे लिए।
बिल्कुल।
तो कोई अगर अप्रिशिएट करता है, काम तो हम लोग सब लोगों के लिए करते ही है, हाँ, बट एक्सपेक्टेशन ये है कि आप अप्रिशिएट करो, और उन्होंने किया, दिल खोल के अप्रिशिएट किया।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। हर डॉक्टर करते हैं। यस, यस।
एंड I really remember उस दिन उनके जो एक्सप्रेशंस थे, इतने दिनों के बाद वो स्टेज पे खड़े हो गए थे, स्क्रीन के सामने थे, तो वो जो शरद जी का एक्सप्रेशन था, that is unforgettable.
जी। Sir उनके लिए वो तो एक पुनर्जन्म था।
वो तो इसके ऊपर ही can comment, मैं नहीं बोलूँगा ऐसे।
जी, जी। नहीं, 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 मतलब मैं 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 बोल सकता हूँ कि क्या होता है, सबसे बड़ी बात बोलता हूँ आपको, एक जो आर्टिस्ट होता है उसके लिए ऑडियंस की जो ताली होती है सर, उसके लिए वो अनमोल है वो, मतलब उसके जैसी कोई चीज़ ही नहीं है अभी तक बनी नहीं।
हाँ। हाँ।
ईश्वर ने जो ऑडियंस के थ्रू जो भी कुछ रिप्लाई आता है तो उसके लिए आदमी जीता है, आर्टिस्ट जीता है।
हाँ।
और आपने ऐसे आर्टिस्ट को जो मतलब पूरा के पूरा बस खत्म हो गया अभी, उसको आपने खड़ा किया।
हाँ।
That's great.
तो यानी प्रैक्टिकली ऐसे हो गया कि उनका फिर भी वो कम्प्लीटली रिकवर्ड नहीं थे तब।
जी।
जब फर्स्ट उनका प्रयोग हुआ ड्रामा का, तो कम्प्लीटली रिकवर्ड नहीं थे।
जी।
लेकिन फिर कुछ चीज़ें ऐसी थी जैसे पैरों में सूजन है, पेट में सूजन है, तो फिर बैठ नहीं सकते थे।
हम्म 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 हम्म।
एक, एक जगह थी, रोल की डिमांड थी कि जहाँ पर उनको नीचे बैठना है, तो नीचे बैठ नहीं सकते थे।
अच्छा, ओके।
फिर हमने कुर्सी दी उनको या स्टूल दिया, फिर सामने रखने के लिए कुछ दिया।
ओके जी। तो आपने स्टोरी में भी चेंज कर दिया?
हाँ, स्टोरी में नहीं चेंज कर दिया, सेट पे चेंज कर दिया कुछ, बट वो डिमांड था।
सेट पे चेंज कर, जी जी जी, ओके। डिमांड थी, जी।
तो लेकिन वो सब करके उन्होंने आई आई सैल्यूट हिज जो जिगर है उनका, उसको मैं विल पावर जो है उसको मैं सैल्यूट करता हूँ।
जी। सर आज अगर शरद पोंक्षे जी अगर देख रहे होंगे हमारे इंटरव्यू तो रियली आपको सैल्यूट करेंगे वो।
हाँ, हाँ,
आप उनको कर रहे हैं लेकिन वो आपके लिए कर रहे हैं sir, really.
it is commendable, commendable है।
ji ji ji. सर ऐसे तो कई किस्से सर आपके पास, और कोई किस्सा हो तो मुझे बताइए, कोई ऐसे कोई जिसकी बहुत ज़्यादा उम्र है और अ, मेरे ख्याल से कोई 81 इयर्स की कोई अ, आपने कुछ किस्सा मुझे सुनाया था लास्ट टाइम, तो वो मुझे बताइए कुछ।
बहुत सारे, बहुत सारे। हाँ, हमारे पास एक बूढ़े व्यक्ति थे, वो जब हमारे पास ट्रीटमेंट के लिए आए तो वेंटिलेटर पे थे, वेंटिलेटर पे थे, यानी सब करके हो गया, अब कुछ नहीं हो सकता, इस स्टेज में वो थे, वेंटिलेटर पे थे।
जी। जी। क्या बात है। ओह।
और फिर हमने वैसे ही आईसीयू में ही उनका ट्रीटमेंट चालू किया।
अच्छा।
बाकी सब तो लगभग एक्टिव ट्रीटमेंट कैंसर के लिए जो भी था वो पूरा बंद हो गया था उनका, बस अभी जिंदा रखो इतना ही चालू रखे, चालू था, सपोर्ट पे थे, वेंटिलेटर पे थे, तो वैसे ही हमने ट्रीटमेंट वहाँ पर चालू किया।
जी। ओके। जी। हम्म हम्म।
फिर वो आईसीयू में इम्प्रूव हो गए, धीरे धीरे वेंटिलेटर ऑफ हो गया, फिर धीरे धीरे ऑक्सीजन पे आ गए, धीरे धीरे स्लो ऐसे होके डिस्चार्ज हो गए।
अरे वाह।
यू विल नॉट बिलीव, अब उनका ट्रीटमेंट करते करते हमको डेढ़ साल हो गया।
ओ।
अभी तीन चार साल दिन, तीन चार दिन पहले उनके सब के सब रिपोर्ट्स पूरे नॉर्मल आ गए।
जी जी। क्या बात है।
एंड व्हाट ही सेड, आप विश्वास नहीं करोगे कि वो बोले और तीन महीने के बाद मेरा इक्यासी साल पूरा होगा, उसका मैं ग्रैंड सेलिब्रेशन करूंगा और उसमें आपको आना है।
हम्म। वाह, क्या बात है। सर उस वक्त मुझे बताइएगा कि मैं एक वीडियो ज़रूर भेजूंगा आपके लिए।
पक्का।
जी, 100% मुझे बताइएगा कि अ, अगर वो 81 इयर्स के हो रहे हैं और अ, एक अ, हम कहते हैं ना कि भाई यमराज को भी उन्होंने हरा दिया है, ये बात उनको माननी पड़ेगी।
पक्का, हाँ, पक्का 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 पक्का।
जी जी जी, वेरी नाइस।
वैसे हमारे एक डायरेक्टर है फिल्म इंडस्ट्री में, मराठी फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी बड़े डायरेक्टर है, तो एक्टर एंड डायरेक्टर है, दोनों हैं।
अच्छा, ओके। जी।
तो उनके सारे ऐसे ही कॉम्प्लिकेशंस हो गए थे।
अच्छा।
Complications, heart is suffering, liver is suffering, spleen is suffering और किडनी पे इफेक्ट होना चालू हो गया।
ओह।
तो दवाई बढ़ा भी नहीं सकते, दवाई कम भी नहीं कर सकते, ये हालत था।
जी जी। जी।
एंड अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़, इतने सारे यानी काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशन, बहुत सारी उलझनें।
अरे बाप रे। जी जी जी।
तो उसमें से धीरे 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 करते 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 हम लोग बाहर आ चुके थे, लगभग आ चुके थे कि अभी क्लियर है, कंफर्टेबल है, काम करना चालू किया था उन्होंने।
ओके। हम्म हम्म। जी।
के बीच में उनको कुछ इन्फेक्शन हो गया, कुछ खाने पीने में ख़राब हो गया, इन्फेक्शन हो गया, वापस सीवियर जॉन्डिस हो गया, सीवियर जॉन्डिस हो गया।
अरे बाप रे!
And you will not believe उनका सीरम बिलिरुबिन 48 चला गया, 48।
बाप रे!
तो जहाँ पर भी वो इन्वेस्टिगेशन के लिए भी जाते थे, वो बम्बई से है, तो जैसे ब्लड चेक करना है, सोनोग्राफी करना है, कुछ भी मैं यहाँ से बता दूँ कि आप ये कर लो, तो जहाँ पर भी जाते थे वो डॉक्टर उनको पागल बोलता था कि तुम पागल हो, तुम होम्योपैथी कर रहे हो, तुम जाओ एडमिट हो जाओ, तुम जाओ एडमिट हो जाओ।
हाँ। जी, बम्बई से। जी। जी। जी, जी। हुँ।
बट I salute him कि इसलिए कि उन्होंने 100% ट्रस्ट मुझ में रखा, क्योंकि मैंने बोला था अगर तुम एडमिट हो जाते हो तो ये सब वापस चालू हो जाएगा, फिर इसका क्या करोगे तुम।
जी। शुरू सही बात है। सही बात सही बात है। फिर आपको बैक जाना पड़ेगा।
ऐसे नहीं है कि मैं अगेंस्ट हूँ, एडमिशन जहाँ ज़रूरी है वहाँ ज़रूरी है, कोई अगर अलग ट्रीटमेंट है, एलोपैथी जहाँ ज़रूरी है वहाँ ज़रूरी है, मैं उसके अगेंस्ट नहीं हूँ, बट उस स्टेज में उनके लिए वो एडवाइजेबल नहीं था।
जी, जी, जी। ज़रूरी है। जी। जी।
तो जैसे सोनोग्राफी करने के लिए जाते हैं तो उनकी वाइफ को रोग बोल रहे हैं, अरे आपका तो पति मर जाएगा, कैसे कर रहे हो आप, 48 मंथ समझते हो तुम, जिंदा कैसा है, ये भाषा में बात करते थे।
अरे यार!
तो वहाँ से बट ही एक चीज़ जो मैंने बताई कि आपको इसको देखना भी नहीं है, ये चीज़ खानी नहीं है, तो उन्होंने उतना 100% फॉलो किया।
हुँ। क्या बात है!
यस, उसके बाद अभी नॉर्मल है पूरे, अभी 3-4 सीरियल्स उनके चल रहे हैं मेरे ख्याल से, और एक मूवी में काम भी कर रहे हैं, एक मूवी डायरेक्ट कर रहे हैं, कुछ अभी काफ़ी सारा काम।
जी, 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 बिल्कुल।
बट ये, ये चीज़ होती है
जी।
कि तुम्हारे पेशेंट का तुम्हारे ऊपर उतना ट्रस्ट चाहिए, और ट्रस्ट तब आएगा, ट्रस्ट बता के नहीं आता है, ट्रस्ट तब आता है जब तुम उनको वो एक्सपीरियंस देते हो।
ट्रस्ट होना बहुत ज़रूरी है। नहीं आता, नहीं आता। देते हो और वो अ, जो पेशेंट फ़ील करता है कि नहीं यार मुझे कुछ ना कुछ बदलाव हो रहा है, एक पॉज़िटिव लग रहा है, अच्छा लग रहा है, तब जाके वो ट्रस्ट भी करता है।
हाँ हाँ हाँ, तो यानी मैंने आपको अभी, आपने जो सवाल पूछा था उसमें आपको मैंने दो एंड्स बता दिए।
राइट। जी। जी, जी, जी।
एक तो था कि जहां पर शरद जी शुरू में डिसीजन नहीं ले, ले पाते थे, और आज का डेट है कि एक सिंपल कुछ पेन बाम लगाना है वो मुझसे पूछे बिना नहीं लगाएंगे।
जी। जी, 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 जी। क्या बात है!
जैसे एक, एक स्टेज था जहां पर नोबडी वाज सपोर्टिंग मी, वही आज वो जो डायरेक्टर मैंने आपको बताया, उनका नाम नहीं लूंगा मैं, तो वो जो डायरेक्टर थे
जी, जी, जी। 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 जी।
उनके डॉक्टर्स उनको पूछते कि आपने ट्रीटमेंट किसका लिया, ये हुआ कैसे।
क्या बात है!
इसका रीजन ये है कि होम्योपैथी को अंडर एस्टिमेट करते लोग,
राइट। जबकि ऐसा जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए।
अंडर एस्टिमेट करते। यस,
किसी भी डॉक्टर ने ध्यान रखना चाहिए कि भई अगर होम्योपैथी में अगर उसकी अ, सही इलाज हो रहा है, तो उसको एप्रिशिएट करो या फिर उसको बताओ कि नहीं भई आप सही जगह पे हो, आप कंटिन्यू करो।
अप्रिशिएट। हाँ, आप जेन्युइनली जाओ, अगर कहीं गलती है बताओ।
ये होना चाहिए। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
बट होता यह है, हमारा अनुभव ये है कि कितने सारे डॉक्टर्स और डॉक्टर्स की वजह से कितने सारे हम्म, लोग, कितने सारे लोग, पेशेंट्स तो ठीक है, उनका तो एक्सपीरियंस रहता है तो वो तो सुनते नहीं है किसी, बट कितने सारे लोग ऐसा करते हैं, अच्छा तू होम्योपैथ है क्या, ये एक एटीट्यूड हो गया है।
पेशेंट्स लोग, जी। जी। जी, जी। अरे! हुँ।
और फिर वो एक ना स्टेटस सिंबल हो गया है कि चलो किसी को भी पकड़ के किसी को भी क्रिटिसाइज करना है ना, चलो होम्योपैथी को कर दो।
अरे यार!
तो ये एक स्टेटस सिंबल हो गया है कि यार तुमको कुछ आता नहीं, तुमको कुछ जाता नहीं, आइए आप डिस्कशन करो हमारे साथ, या फिर पांच पांच केसेस सामने सामने लो।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैंने कितनी बार ये चेंजेस, ये आप you will not believe, हम अभी अभी तक, अभी तो टाइम भी नहीं मिलता है और मैं मैन पावर भी मेरा बहुत कम है अभी, क्योंकि वर्क इतना बढ़ गया है।
बिल्कुल सामने। हुँ। जी। जी, जी।
अदरवाइज अभी अभी तक मैं ओपन प्रोग्राम लेता था। मैंने पूना में छः सात ओपन प्रोग्राम्स लिए हैं।
अच्छा। जी, ओपन प्रोग्राम
थिएटर में बाल गंधर्व को आप, बाल गंधर्व में प्रोग्राम है, everybody is invited, everybody is, कोई भी जिसको भी कुछ भी डाउट है, ही is invited.
हाँ, हाँ। okay. हुँ, हुँ। Okay.
आप डॉक्टर हो नहीं हो, आप आ जाओ।
हुँ, हुँ। ओके।
और हम वहाँ पर दस, बारह, पंद्रह कैंसर के केसेस या दूसरे ऐसे किसी क्रिटिकल इलनेस के केसेस, उनको हम पेशेंट्स को प्रेजेंट करते थे।
अच्छा।
तो जो बात करेगा वो पेशेंट बात करेगा, तो आपको चैलेंज करना है उसको चैलेंज करो, वो चैलेंज करेगा, वो बोलेगा कि मैंने, मैं इसके थ्रू गया हुआ हूँ, मैंने ये एक्सपीरियंस किया है, ये मेरा एंड था और यहाँ से आज मैं जिंदा आपके सामने खड़ा हूँ।
क्या बात है! हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी। खड़ा हूँ, यस।
तो मुझे तो उसमें सिर्फ जो मेडिकल बैकग्राउंड है उतना बताना है, मेरा काम तो उतना हुआ करता था, बाकी तो वो पेशेंट पूरा बोलता था।
जी, सही बात। जी, जी, जी।
आप चैलेंज करो उसको कि नहीं आप गलत बात कर रहे हो, नहीं ये आप ये सही नहीं है, तो आप वो पेशेंट को बताओ, वो पेशेंट एप्ट आपको आंसर देगा।
बिल्कुल। हुँ, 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 हुँ। सही बात है।
इतना ट्रांसपेरेंट प्रोग्राम मैंने पूना के अंदर छः सात किए हैं।
क्या बात है! क्या बात है!
ढाई तीन हजार, ढाई तीन हजार ओपन पब्लिक रहती थी, ओपन पब्लिक
सर ये तो फिर ओपन ही मतलब कितना
एब्सोल्युटली। तो इतना ये इतना इफेक्टिव साइंस है, इतना एफिशिएंट साइंस है ये।
लेकिन सर अभी भी अ, होम्योपैथी के पास देखने का नज़रिया लोगों का बहुत अलग है।
हाँ,
इसमें अ, और भी डेवलपमेंट होना चाहिए। क्या लगता है आपको? मुझे ऐसा लगता है कि जिस
डेवलपमेंट से ज़्यादा मैं ये बोलता हूँ, इसमें हमारी गलती ज़्यादा है कि हमारे पास लोगों के एक्सपेक्टेशंस अभी स्पेशली कोरोना के बाद, क्योंकि कोरोना में होम्योपैथी ने बहुत सारा अच्छा काम किया and now people are aware of it.
जी। हुँ। जी, जी, बिल्कुल। जी।
दूसरी बात, आपको ये, आप कितना भी नहीं बोलो, कुछ भी आर्ग्यूमेंट करो, आपको ये याद ही रखना पड़ेगा कि it is a second largest system of medicine being followed world over.
हुँ। क्या बात है!
हाँ, दुनिया में कोई आदमी हार्डली ऐसा रहेगा या कोई आदमी मेरे हिसाब से नहीं रहेगा कि जिसने आज तक किसी न किसी बीमारी के लिए लाइफ में होम्योपैथी नहीं लिया है।
हुँ।
So second largest system which is existing since 300 years, around 300 years.
oh!
300 साल से कोई पैथी अगर पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में प्रैक्टिस की जाती है, गवर्नमेंट का उसके, उसके लिए सपोर्ट है नहीं है, उसके रीजंस अलग है और वो बात अलग है, बट अगर कोई पैथी इतना सस्टेन कर जाती है तो उसको आप अनसाइंटिफिक बोलने का गलती मत कीजिए, आप समझ लीजिए पहले।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। नहीं, अधिकारी नहीं है। बिल्कुल सही है। जी, जी।
तो दिस इज़ ये इतना वाइडली एप्लीकेबल साइंस है और इतना वाइडली एप्लीकेबल तब होता है जब उतना उसका एक्सेप्टेंस है, उसके कोई तो मेरिट्स रहेंगे तभी जाके वो इतना वाइडली एक्सेप्ट हुआ है।
जी। जी। बिल्कुल। हुआ है। सर अभी जैसे अ, हम कहते हैं कि आयुर्वेदिक जो है वो अ, पतंजलि हो या फिर अ, क्या नाम उनका अ, एक वाग- अ, वाग्मय जी क्या नाम उनका वो उन्होंने शुरू किया है, ऐसा कुछ बताते हैं बताते हैं अ, होम्योपैथी सॉरी
आयुर्वेद।
आयुर्वेदिक का आयुर्वेद जैसे पतंजलि से आया है तो होम्योपैथी कहाँ से आया इसका कोई जनक कोई कौन है इसका?
हम्म। हाँ, होम्योपैथी की जनक है डॉक्टर सैमुअल हैनेमन।
अच्छा।
ये जर्मनी से है और इन्होंने इसका जो पहला संशोधन किया और इसको पैथी के रूप में लोगों के सामने प्रेजेंट किया, यूज़ करना चालू किया, वो है डॉक्टर सैमुअल हैनेमन।
ओके। अच्छा, उन्होंने किया। जी। ओ मतलब ये जर्मनी से जर्मनी से हमारे यहाँ आया।
तो ये वहाँ से आता है, ये जर्मनी से शुरू हुआ ये।
ओके ओके गुड। ये बात तो मुझे भी पता नहीं थी एक्चुअली, काफ़ी लोगों को पता नहीं होगी शायद, लेकिन ये ज़रूरी है।
हाँ। हम्म।
जी सर, कभी ऐसा होता है कि पेशेंट आपके पास आया है और अ, आपको लगा है कि यार ये पेशेंट तो ये केस मतलब अभी ख़त्म हो चुका है, ये क्योर हो ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
पेशेंट बोल रहे हैं नहीं सर प्लीज़ कुछ तो भी कीजिए आप मेरे लिए, कुछ तो कीजिए, क्योंकि पेशेंट का आपके ऊपर पूरा भरोसा है, मतलब मेरा सब खत्म हो गया, लेकिन आपको देख के या फिर उसको लगा कि अंदर से कोई आवाज़ आ रही है उसके अंदर कि नहीं यार डॉक्टर साहब कुछ कर सकते हैं, डॉक्टर देशमुख कुछ कर सकते हैं, तो आप भी ऐसे आपको लगता है कि यार ये तो होने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी आप कोशिश करते हो और आपकी जो कोशिश है वो कामयाब हो जाती है।
हम्म। हम्म।
कभी ऐसा कोई किस्सा है?
हाँ, यानी होता ऐसे है कि जैसे अनफोर्सीन चीज होते हैं, अनफोर्सीन होता है तो हमारे कैलकुलेशन में कुछ अलग होता है और एक्चुअली होने के लिए कुछ अलग होता है।
जी। जी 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 जी। जी। जी।
तो जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया कि अ, हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि तीन महीने में रिपोर्ट पूरे नॉर्मल आनी चाहिए, जबकि पूरी दुनिया घूम चुका है पेशेंट, तो तीन महीने में आप एक पूरे नॉर्मल आने नहीं चाहिए।
अच्छा। अच्छा।
इम्प्रूवमेंट तो डेफिनेटली होना चाहिए, रिपोर्ट्स में भी इम्प्रूवमेंट दिखना चाहिए, लेकिन तीन महीने में रिपोर्ट जब नॉर्मल आता है तो हमें भी बहुत आश्चर्य लगता है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
कितनी बार कितने लोग रहते हैं, जैसे एक अभी मैंने आपके बच, एक छोटे बच्चों का केस था, छोटे बच्चों का केस था, उसका सिर्फ गर्दन हिला सकता था, बाकी पूरा नीचे का पैरालाइज था,
क्या बात है। क्या केस था उसका? सिर्फ गर्दन हिल रही है उसकी बस।
सिर्फ गर्दन हिल रही है, बाकी कोई नहीं, और बाकी पूरा शरीर जो था वैसे जैसे सिकुड़ गया है और उसका रीज़न किसी को पता नहीं चल रहा था।
हम्म हम्म हम्म। जी।
पूरे सब इन्वेस्टिगेशंस हो गए उसका, सब तो ट्रीटमेंट का दिशा ही नहीं, कोई डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि क्या करना है, क्योंकि बीमारी क्या है वो पता नहीं चल रहा था।
जी। बीमारी क्या है? अच्छा वही पता नहीं चल रही है।
तो जब हमने देखा उस केस को और पूरा जैसे मैंने बताया कि माँ के पेट में जब बच्चा था तब माँ को क्या-क्या बीमारी हुई थी, उसने क्या-क्या दवाइयाँ ली थी, यहाँ से जब असेसमेंट करके वहाँ से सब हर एक चीज़ करेक्ट करते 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 आए, आज वो बच्चों क्रॉलिंग करता है, हाँ, पकड़ के खड़ा रहता है।
जी। अच्छा। क्या बात है।
नॉर्मल बात करता है, छोटा बच्चू है।
मतलब इसका मतलब इसका मतलब ये हुआ कि जब कोई भी लेडी प्रेग्नेंट हो, तब जो वो दवाई ले रही है तो उसका इफेक्ट उसके बच्चे पर होने वाला है।
हम्म। होता है, उसकी मानसिकता का होता है, वो दवाई ले रही है उसका होता है, उसको कोई बीमारी हो गई उसका होता है, होता ही है, पक्का होता है।
क्या बात है।
इनफैक्ट बच्चा ये एक ऐसी चीज़ है जिसके इमोशंस हम समझ नहीं सकते।
जी।
छोटा सा बच्चा है जिसको बात करनी नहीं आती, उसका कितना इमोशनल एक उसका वो जो मेंटल इकोनॉमी है वो समझना इटसेल्फ ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि कभी उसकी सपोजिंग एक छोटे बच्चे को उसकी माँ नहीं दिखती है तो उस कितनी टर्मोइल से कितने डर से वो जाता है, ये क्वांटिफाई करना मुश्किल है।
जी। हम्म हम्म हम्म, बड़ा चैलेंज है। हाँ तो भी जी जी जी। बहुत मुश्किल है।
हम लोग तो उसको कुछ नहीं भी करते करके देते हैं, बट वो बहुत टर्मोइल से जाता है उस वक्त, और ये क्वांटिफाई करना, इसका कहीं ना कहीं तो असर आता है।
जी जी जी। असर आता है, बिल्कुल सही।
जब किसी बच्चे का कंटिन्यूसली ये हो रहा है या कंटिन्यूसली बहुत ट्रबल्ड लाइफ, चाइल्ड लाइफ हो, तो उसका रिफ्लेक्शन तो आता है उसके लाइफ पे, पक्का आता है।
हम्म हम्म हम्म, जी जी जी। ओ ऐसा लगा आपको कि यार अभी इसका इलाज मेरे पास नहीं, बस इसके इलाज भगवान के ऊपर है। अभी हम फिल्मों में कई बार देखते हैं कि जैसे ही वो ऑपरेशन थिएटर में लेके जाते हैं, तब अ, जो उसके परिवार वाले बोलते हैं डॉक्टर साहब मेरे बेटे को बचा लीजिए, मेरे पापा को बचा लीजिए।
हाँ।
फिर डॉक्टर से वो लाल दिया, जो लाल बत्ती अ, लाइट लगता है, फिर वो डॉक्टर बाहर आता है, कहता है भाई अब मेरे हाथ में नहीं है, बस भगवान के हाथ में है।
हाँ,
तो ऐसा हमने फिल्मों में देखा है। तो कभी आपके पास भी कोई पेशेंट आता है ऐसा कोई, आप बोलते हैं कभी कि अरे यार ऐसा बस जो भी है भगवान के ऊपर है?
पेशेंट तो बहुत आते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं वो आते ही फैग एंड में है, तो पेशेंट्स तो बहुत आते हैं, बट मेरे मैं कहता ऐसा कभी नहीं हूँ, ना मुझे ऐसा कभी लगता है।
जी। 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 अच्छा।
भगवान के ऊपर पूरा ट्रस्ट है मेरा,
जी।
जो भी है शुरुआत से अंत तक उनको ही अर्पण करता हूँ।
जी।
लेकिन बोलता कभी ऐसे नहीं हूँ, बोलता ये हूँ कि मैं लास्ट तक फाइट करूँगा।
अच्छा।
लेट मी सी आउटकम क्या होगा मेरे हाथ में नहीं है, बट मुझे फाइट करने दो।
पता नहीं, आप आपका कर्तव्य कर रहे हैं। जी जी।
मैंने फाइट अभी छोड़ा नहीं है, मैं फाइट कर रहा हूँ, तो जहाँ तक हो सकता है मैं फाइट करता हूँ और लोग अप्रिशिएट करते हैं कि आपने फाइट किया, दिख रहे हैं आपके प्रयत्न जो आप कर रहे हो, आपने जितने एफर्ट्स लिए, आपने कितना हार्ड वर्क किया उसके पीछे, कितनी पढ़ाई की, कितनी बार हमको बुलाया, दस बार बुला के तो असेसमेंट हो गया, दस बार तो आपने चेक करके दिया, तो हमें पता चल रहा है कि आप कितना ट्राई कर रहे हो।
जी जी। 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 सर ये फ्लाइट के ऊपर से मुझे याद आया, आपकी कोई फ्लाइट भी है <laughs> कि और सेकंड थिंग ये आप एक खुद पायलट है ऐसा मैंने पढ़ा है सुना है।
हाँ,
सर एक मुझे बताइए, डॉक्टर कैसे पायलट बन सकता है सर?
वो क्या है ना एक
ये क्या किस्सा है, कैसे क्या अचानक, मतलब ये लाइन बहुत अलग है, वो लाइन काफ़ी डिफरेंट है, ऐसे कभी आज तक नहीं सुना सर मैंने, कोई डॉक्टर जो खुद पायलट है, कभी मतलब आज तक तो नहीं देखा मैंने।
हाँ। नहीं, वो किस्सा ही कहानी बहुत अलग है वो।
क्या कहानी सर वो?
और जैसे नॉर्मली कैसे रहता है ना कि बाप बेटे का आदर्श रहता है।
हाँ। बिल्कुल सही है।
हाँ, मेरे यहाँ उल्टा है, मेरा बेटा मेरा आदर्श हो गया।
अच्छा, कैसे क्या?
हाँ, मेरे बेटे ने जब वो सेवेंथ में था तब उसने डिसाइड किया था कि मुझे नेवल एविएशन में फाइटर पायलट बनना है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, जैसे विराट विक्रांत ये है ना, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, उसके ऊपर जो मिग लैंड करते हैं, तो उसका फाइटर पायलट मिग में मिग ट्वेंटी नाइन के पे उसको फाइट, फाइटर पायलट बनना था।
हम्म, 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 हम्म। जी, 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 जी। जी, हाँ। ओके।
वो उसने डिसाइड किया था सेवेंथ में।
अरे बाप रे।
और उसने ना उसके खुद के बेडरूम में ऐसे स्टेप्स लिख के रखे थे कि मैं ऐसे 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 चलूँगा, और बिलीव मी वो उसी स्टेप्स के ऊपर चला गया। तो जब मैं भी शुरू में उसको ऐसे ही लेता था, हाँ यार हमको मत बता, हम भी ऐसे ही होमवर्क लिखा करते थे, अभी इतना पढ़ाई करना है, ये महीने में इतना करना है, इतना तो स्कोर लाना ही है, ये हमने किया है सब, कभी हमने फॉलो भी नहीं किया, वो ठीक है मैंने लाइटली लिया, बट वो करते गया।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, जी। हम्म, हम्म।
तो एक टाइम आया जहाँ पर उसने मुझे चैलेंज किया कि देखो ये अब ये स्टेप तक तो मैं आ गया हूँ, इसके आगे का जो है ना मैं सिलेक्शन करके लग-, दिखाऊंगा।
अच्छा। क्या बात है।
हाँ, it was very tough, very tough. और then he said, I said all the very best, मैं तो I am, मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ, ऑल द वेरी बेस्ट।
हम्म, हाँ, ये सही बात है। जी, जी।
तो फिर उसने बोला कि नहीं, ऑल द वेरी बेस्ट से नहीं, बेस्ट से नहीं चलेगा, आपको एक बेट लगानी पड़ेगी।
हाँ।
मैंने बोला हाँ बताओ क्या लग, क्या देना है बताओ, मुझे क्या मालूम।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो he said कि जब मैं बनूंगा, मैं सिलेक्शन अपना करवाऊंगा, तो आपको भी पायलट बनना है।
हम्म। हाँ। अरे बाप रे।
तो ये तो मैं पुश हो गया उसके अंदर।
हाँ, हाँ।
और जब फिर उसने सिलेक्शन करके लिया, नाउ he is a MiG 29 के फाइटर, मिग 29 के ऊपर वो फाइटर पायलट है अभी, अभी है, हाँ अभी है।
तो फिर आ- जी। अभी है, रिसेंटली है अभी। जी।
और फिर उसने मेरे पीछे लग के आपने बेट लगाया था।
अच्छा।
फिर वो यार मैंने बोला यार मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मैं कहाँ पढ़ाई करूँगा, वो एग्जाम देते फिरूंगा, प्लेन घुमाऊंगा, एक प्रैक्टिस करने वाला आदमी, गाड़ी चलाने वाला आदमी, कहाँ कुछ नहीं, नहीं करना पड़ेगा।
जी। जी। हाँ। अरे बाप रे।
तो यानी ये उल्टा हो गया, या तो गंगा उल्टी बह रही है।
अच्छा। अच्छा, फिर किया आपने?
हाँ, फिर मैंने किया, फिर उसके पा-, बाद में फ्लाइंग चालू किया, फ्लाइंग चालू किया, फिर जैसे जैसे फ्लाइंग चालू किया फिर वो एक इंटरेस्ट आ गया उसमें, फिर खुद का फ्लाइट, ऐसे वो
जी। क्या बात है। तो सर अभी फ्लाइट कहाँ है फिर अभी आपकी? आपकी
अभी फ्लाइट मेरी बारामती एयरपोर्ट पे है।
बारामती एयरपोर्ट पे है।
हाँ,
सर लेकिन मानना पड़ेगा आपको, हमारे जो बच्चे हैं तो वो मतलब, अ, कुछ ऐसे ही मतलब एक्साइटमेंट में बोल देते हैं, अरे पापा आपको ऐसा करना पड़ेगा, हम बोले, अरे कर लेंगे यार कोई बात नहीं। लेकिन इस उम्र में करना
वो फंस गया ना।
सर।
मैंने बोला तो ऐसे ही था।
लेकिन सर फंस गए, लेकिन सर आपका एक इतिहास हो गया ये।
ये इसी हाँ इसी कैलकुलेशन से मैंने बोला था हाँ चल यार तू बोलता है, पता है मेरे को होने वाला नहीं है कुछ, तू कर ले।
<laughs> लेकिन सर ये हिस्ट्री हो गया आज।
हिस्ट्री हो गया, सच में।
really great sir, ग्रेट सर, मैं आपको मतलब रियली आपको ग्रेट मतलब सैल्यूट करता हूँ कि किसी डॉक्टर ने इस उम्र में करना ये बड़ी बात है सर। कितने साल हो गए सर अभी इसको?
अब मैं फ्लाई करते करते मुझे बारह, ग्यारह बारह साल हो गए।
ओ मतलब नियर अबाउट आपके फोर्टी, फोर्टी टू के आसपास आपने किया हुआ है ये।
हाँ।
सर जब एक सवाल मैं ऐसे पूछूंगा आपको कि पेशेंट जब आता है आपके पास तो उसकी क्या साइकोलॉजी होती है,
यहाँ
और, और सेकंड थिंग फिर आपका भी उसके तरफ देखने का नजरिया क्या होता है कि पेशेंट तो बड़े, देखो एक बात बोलूँ कि अभी मैं पेशेंट हूँ, मैं अगर आपके पास आता हूँ तो मैं पूरी अपेक्षा के साथ आता हूँ कि यार बस यार भगवान करे डॉक्टर साहब की वजह से जो भी डायग्नोसिस करेंगे, ट्रीटमेंट करेंगे तो मैं अच्छा आ जाऊँ। उस वक्त आपके भी मन में कोई फीलिंग तो आती होगी यार यार ये इतने विश्वास के साथ हमारे पास आता है, तो ये दोनों तरफ से वाइस वर्सा होता है ये। तो ये उसकी साइकोलॉजी और आपकी साइकोलॉजी क्या क्या है, अंतर क्या है इसमें?
हाँ तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है हमारे लिए, बहुत बड़ा चैलेंज होता है।
बहुत बड़ा चैलेंज है। जी जी।
तो हम जैसे जैसे वर्कअप करते जाते हैं पूरा केस, जैसे हम हिस्ट्री वर्कअप करते हैं तो हमको उसके बचपन से हर एक चीज़ लेनी है।
हाँ। जी। अच्छा।
जैसे मैंने आपको बताया कि वो बच्चा जब पेट में था तब माँ को क्या बीमारी हुई थी, उसने क्या दवाई लिया था, क्या तकलीफ हुआ था, बहुत स्ट्रेस में थी क्या, यहाँ से हमको शुरू करना है।
जी। जी। ओ।
फिर उसका बचपन कैसे गया, फिर एडोलेसेंस कैसे गया, स्कूल लाइफ कैसे गया, फैमिली लाइफ कैसे था, ये हर एक चीज़।
ओके।
और फिर उस उस स्टेज में उसको क्या क्या बीमारियाँ हुई, और फिर वहाँ से आज तक, जैसे मैंने आपको बताया कोई बीमारी एक दिन में तैयार नहीं होती और एक दिन में नहीं जाती, तो उसकी जड़ें ढूंढ के निकालो, तो उसकी जड़ तक जाना पड़ता है।
जी। तैयार नहीं होती है। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म।
और जाने के लिए उसका एंटायर लाइफ जो है वो किस किस फेज से गया है उसको एसेस करते जाओ।
ओके। वो सब एसेस करना, स्टडी करना उसका, राइट।
हाँ, तो वो जब करते तब पता चलता है कि इस केस में तुमको कितना डीप जाना पड़ेगा, और वो जजमेंट है, वो जजमेंट है।
जी जी, अच्छा। जजमेंट है, यस यस।
और let me tell you कि हर एक इंडिविजुअल अलग है। आप मुझसे अलग हो, आपसे ये अलग है, इससे ये अलग है, सही है।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो हर एक का स्टडी जो है, आपका इसको अप्लाई नहीं करेगा, इसका मुझे अप्लाई नहीं करेगा।
जी। जी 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 जी।
तो ये जो है ना, ये जजमेंट है।
जजमेंट है।
और ये जजमेंट कैसे लेना है और इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है, ये बताने वाला पूरी दुनिया में एक ही साइंस है, that is homeopathy.
जी। क्या बात। तो ये कैंसर जो होता है वो पीने की वजह से होता है, स्मोकिंग से होता है या नहीं होता है? क्योंकि देखो हम जब भी कोई सिगरेट का, अ, हम देखते हैं सिगरेट अगर लेना है तो उसके ऊपर लिखा है कि injurious to health, Right, ये पीना नहीं चाहिए, ये आपके लिए हानिकारक है।
Yes.
तो सर कई बार ऐसे सवाल होता है कि इतने सारे लोग स्मोकिंग करते हैं, वो उनकी उम्र होने के बाद वो भगवान के पास चले भी जाते हैं। एक ठीक है, एटी फाइव सेवेंटी फाइव के बाद जाना तो हम समझ सकते हैं भाई उसकी बुढ़ापे के हिसाब से गया है, उसकी उम्र हो गई। लेकिन सर कई सारे लोग उनको कैंसर नहीं कुछ नहीं, तो फिर लोगों का सवाल ऐसा होता है कि यार ये पीना चाहिए नहीं पीना चाहिए, शराब पीनी चाहिए या नहीं पीनी चाहिए।
तो इसका क्या रीज़न है सर ये?
नहीं नहीं नहीं, दो चीज़ें हैं, शराब पीनी चाहिए नहीं पीनी चाहिए तो नहीं पीनी चाहिए, सिगरेट पीनी चाहिए या नहीं पीनी चाहिए तो नहीं पीनी चाहिए।
नहीं पीनी चाहिए। अच्छा अच्छा
तो लेकिन सिगरेट की वजह से या शराब की वजह से कैंसर होना ये बात अलग है।
अच्छा।
तो ये नहीं है कि शराब की वजह से कैंसर नहीं होता है, स्मोकिंग की वजह से कैंसर नहीं होता है।
जी जी।
इसमें पाया गया है वो एक कॉमन फैक्टर है कि अगर आपको कैंसर हो रहा है या हुआ है तो उसका परसेंटेज, उसमें परसेंटेज जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनका ज़्यादा है, उसकी वजह से नहीं होता।
अच्छा। हम्म हम्म। ज़्यादा है, ओके।
तो ये जैसे आप बोलते हो मददगार है कि कोई बीमारी हो रही है उसको मददगार है, किसी को बुखार आ रहा है वो वापस जाके बारिश में भीगा, तो बारिश में भीगने की वजह से उसका बुखार नहीं आया, उसको बुखार तो पहले से अंदर कहीं है।
अच्छा अच्छा, ओके। हम्म हम्म हम्म। जी। ओके। बुखार ऑलरेडी था। जी जी जी।
तो
उसके अंदर उस उस टाइप के सिम्टम्स पहले से है, इसके हिसाब से उसको जल्दी होता है।
यस, हाँ, तो वैसे ही है कि स्मोकिंग की वजह से कैंसर होता है ऐसे नहीं है।
तो देवी और सज्जनों, जी जी जी।
बट मैं ये डेफिनेटली बोलूँगा कि कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ प्रमाण के परे अच्छी नहीं है।
जी। हम्म। हाँ तो अच्छी नहीं है।
वो कहीं ना कहीं हो सकता है कैंसर को किसी को कैंसर करेगी।
हम्म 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 हम्म।
कोई जो स्मोक कर रहा है, आपने जैसे बोला कि कितने लोग होते हैं स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग किया, हो सकता है उसको कैंसर नहीं हुआ, पक्का पक्का उसको दूसरी कोई चार बीमारियां रहेंगी।
हाँ। जी। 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 अच्छा।
हो सकता है बीमारियां नहीं रहेंगी बट कोई तकलीफें रहेंगी जिसका सोल्यूशन ही नहीं मिल रहा है, तो उसका रिफ्लेक्शन तो आएगा।
सॉल्यूशन नहीं है। आएगा आएगा।
कोई भी चीज़ आप एक प्रमाण के आगे करते हो, कोई भी चीज़ ज़्यादा करते हो, रिफ्लेक्शन तो पक्का आएगा, आपकी बॉडी थ्रो करेगी।
जी। पक्का है। बिल्कुल। इसके लिए स्मोकिंग और शराब पीना भाई साहब कभी नहीं पीना चाहिए। जी, ये मैं भी कर रहा हूँ, डॉक्टर साहब भी कर रहे हैं, याद रखिए। <laughs> जी। सर, आपके पास आप इतना अच्छा ट्रीटमेंट करते हैं और कई सारे लोग होम्योपैथी में अभी आना शुरू हो गया है कि भाई लोग अपने ट्रीटमेंट के हिसाब से, चाहे वो कैंसर हो या कोई कोई आम बीमारी हो, कोई भी हो सकती है। लेकिन सर एक बात बोलता हूँ, जब कैंसर जब हम सुनते हैं अरे यार कैंसर है मतलब, तो सबसे बड़ी पहली बात क्या होती है कि भाई इसमें खर्चा बहुत होता है। मतलब मान लो कि अगर मैं आर्टिस्ट हूँ तो आर्टिस्ट कितना भी बड़ा हो, लेकिन धीरे धीरे जब वो उसका ट्रीटमेंट होता है तो उसके जेब का जेब खाली हो जाती है और जेब खाली है और इधर काम नहीं है। आर्टिस्ट हो या फिर बिजनेसमैन हो, कोई भी हो, सर्विस वाला हो, तो जितना पैसा उसने आज उसकी पूंजी है अगर उसकी खत्म हो जाती है, फिर उसके बाद उसको ट्रीटमेंट करने के लिए उसके पास पैसा नहीं होता है। फिर अगर वो सोचे कि यार मैं होम्योपैथी के पास आऊँ, तो क्या होम्योपैथी में भी इतना ही पैसा लगता है जितना एलोपैथी में लगता है?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, मैं आपको एक उदाहरण से बताऊंगा, क्योंकि वैसे तो पैसे लगना ये रिलेटिव है, रिलेटिव चीज़ है, आप उसको कैसे परसीव करते हो उसके ऊपर है।
जी। अच्छा। जी। अच्छा।
किसी को लगेगा पचास रुपये खर्चा करना भी गल, गलत है, मेरी तबीयत के लिए पचास रुपये भी खर्चा करूँ वो गलत है, उसकी जगह पे मैं होटल में जाके खाना खाऊंगा।
जी। जी।
या कुछ लग, कुछ लोगों को लगता है यार मेरी तबीयत है पचास हज़ार रुपये जिम के मैं भरूँ कोई दिक्कत नहीं है, अपनी बॉडी के लिए कर रहा हूँ, तो ये रिलेटिव है।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन मैं आपको एक उदाहरण दूंगा। अभी रिसेंटली हमारे पास एक पेशेंट थे,
हम्म।
बीआरसी में काफ़ी बड़ी पोस्ट पर थे, बीआरसी में काफ़ी बड़ी पोस्ट पर थे। तो बीआरसी और टाटा कैंसर रिसर्च का आपको पता है, टाटा कैंसर का बहुत वो सिस्टर कंसर्न है जैसे, तो वहाँ के थे और उनको ओवरी का कैंसर था और काफ़ी सारे ट्रीटमेंट हो गए।
जी जी बिल्कुल। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। ओके।
आपको तो पता है काफ़ी अच्छे पोस्ट पे थे, तो टाटा कैंसर के डीन वगैरह जो थे वो उनको ट्रीट करते थे।
जी जी ओके।
तो almost everything was tried, हर एक ट्रीटमेंट उनका ट्राई करके हो गया था और लास्ट ऑप्शन था उनके पास, फिर भी वो कैंसर सुन नहीं रहा था, फैलते जा रहा था और तकलीफ हो रही थी बहुत।
okay. हम्म। अच्छा। जी।
तो फिर वो प्रैक्टिकली टाटा कैंसर हॉस्पिटल के जो डीन है वो सामने बैठे, वो पेशेंट को सामने बिठाया, उन्होंने लिस्ट ली कि देखो अभी ये इतनी दवाइयाँ हम कैंसर में दे सकते हैं, इतनी इत, इतने ये इसमें ये सारी दवाइयाँ तुमको ऑलरेडी दे चुके हैं हमने, अभी एक लास्ट दवाई बाकी है, ये लास्ट दवाई बाकी है, हाँ उसके बाद कोई दवाई बची नहीं है जो तुमको दी नहीं, तो ये लास्ट दवाई बाकी है, ये I am telling you ये पॉइजन है, मुझे पता है मैं तुमको पॉइजन दे रहा हूँ, इसका कितना फ़ायदा होगा मुझे पता नहीं, इसका हेवी साइड इफेक्ट होगा मुझे पता है, और इसका खर्चा है सात लाख रुपए वन साइकिल, और ऐसे हफ्ते में तीन साइकिल करने हैं, हफ्ते में तीन, इक्कीस लाख पर वीक, हाँ, और ऐसे कितने करने हैं पता नहीं,
जी। हम्म हम्म। जी। दे चु, दे चुके हैं। बाप रे। उसके बाद कोई दवाई नहीं है। दे सकते जी। जी। ओ। ओ। हफ्ते में तीन साइकिल मतलब करीब करीब इक्कीस हजार इक्कीस लाख रुपए पर वीक वो भी पता नहीं है।
वो भी पता नहीं, बराबर है। फिर then वो एज it is frustrate तो हो गए थे, उनको भी पता आया था क्योंकि मेडिकल फील्ड से काफ़ी सारे रिलेशंस थे, तो पता आ गया था, काफ़ी सारे लोगों ने उनको बता दिया था।
जी जी। जी। जी।
तो जैसे मैंने बताया लास्ट रिसोर्ट एक चलो ट्राई करके देखते हैं, तो वो she came to me. तो हमने जैसे ये पूरा इतना असेसमेंट, तो वहाँ पहले उनको चक्कर आ गया वहाँ पर कि असेसमेंट इतना भी होता है क्या, और आपने एक भी टेस्ट नहीं दिया और आप मुझे क्वेश्चन हिस्ट्री तो वहाँ से पूछ रहे हो, मेरी माँ कैसी थी, मेरी माँ कैसे दिखती थी, हाइड्रेट थी कि छोटी थी, वहाँ से आपने शुरू किया, वहाँ से आप आगे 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 आज तक आ गए कि मेरी बीमारी कैसे थी, इतना भी असेसमेंट होता है और इसका क्या रिलीवेंस है।
ओ सही बात है। हम्म हम्म
मैंने बोला वो तो आपको रिजल्ट में पता चलेगा।
हम्म सही बात है। अच्छा।
तो फिर जहाँ वहाँ से फिर उनके ऑलमोस्ट तीन महीने के बाद उनके रिपोर्ट्स पूरे नॉर्मल हो गए।
क्या बात है।
यस, टू द एक्सटेंट कि जो टाटा कैंसर के उनके कंसल्टेंट थे उन्होंने उस रेडियोलॉजिस्ट को फ़ोन किया कि आपने कहीं गलत किसी पेशेंट के रिपोर्ट्स तो नहीं भेजे ना मुझे, ये इसी पेशेंट का रिपोर्ट है क्या?
हम्म हम्म।
तो he said yes damn sure ये इसी पेशेंट का रिपोर्ट है, और क्योंकि मैं भी इस केस से वेल वर्स्ड हूँ तो मैंने ये चार चार बार चेक किया, ये इसी पेशेंट का रिपोर्ट है।
अब देखिए कीमोथेरेपी का तो मैंने खर्चा आपको बता दिया था।
जी सर, बहुत ज़बरदस्त।
उस पेशेंट को वो रिपोर्ट नॉर्मल आने तक खर्चा आ गया सिर्फ बारह हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये पर वीक, तीन महीने का डिस्टेंस, तीन महीने का दवाई,
क्या बात है, ओनली टू मतलब मैं जो जनता है हमारी उनको मैं एक श्योर कर सकते हैं हम कि भाई आप लोग जो सोच रहे हो कि भाई बहुत पैसा लगता है, ऐसा नहीं है। मतलब हफ्ते में वन थाउजेंड रुपीज़ मतलब कुछ भी नहीं है। नियर अबाउट एक मंथ को five thousand with medicine, with medicine
with medicine, with medicine, everything, everything total.
मतलब per month five five thousand rupees हम
हाँ, अब अगर आप चेकिंग या इन्वेस्टिगेशंस पकड़ो तो पर, पर week five thousand रुपये, per month five thousand rupees.
जी हम्म per month five thousand कुछ भी नहीं सर, ये तो कुछ भी नहीं है इतनी।
हाँ, किसी को अगर सर्जरी वगैरह लगती है, एडमिशन लगता है तो वो अलग हो जाएगा जहाँ पर होगा, बट ओवरऑल ट्रीटमेंट का ये एवरेज खर्चा है।
हम्म हम्म वो अलग, वो अलग, वो अलग, वो अलग। ओके जी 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 सर, अभी आप इतना अच्छा काम कर रहे हो, अभी आपके जैसे और कोई हो सकते हैं, कई काफ़ी सारे लोग होंगे होम्योपैथी में, लेकिन सर आपकी जो नेक्स्ट जनरेशन है वो कैसे, मतलब मैं चाहता हूं कि जिस तरह से आपका इंजन चल रहा है, आगे भी जो आने वाली पीढ़ी है उसको भी ऐसे कई सारे होम्योपैथिक डॉक्टर होने चाहिए, तो उसके लिए आप क्या क्या देखते हैं उनके बारे में?
नहीं, ये एक एरिया है मेरे लाइफ में जिसके लिए मैंने persistently thirty thirty five years मैंने ट्राई किया, बट ये एक चीज़ मैं खड़ी नहीं कर पाया, क्योंकि नेक्स्ट जनरेशन को ये सीखना चाहिए, उसमें से, उसमें से इतना बड़ा पोटेंशियल है, उसको तुम एनकैश करो।
जी। जी। हम्म। हम्म।
एनकैश माने पैसे कमाओ ये नहीं बोल रहा हूँ मैं, बट तुम्हारा करियर तुम बना सकते हो।
जी। करियर बना सकते हैं।
इतना बड़ा ग्राफ तुम्हारे लाइफ का एक तुम तुम्हारे लाइफ को तुम एक पोजीशन तक ले जा सकते हो और इतना पब्लिक सर्विस दे सकते हो।
जी। दे सकते हो।
क्योंकि आज होम्योपैथी की पोजीशन ये है कि लोगों का डिमांड बहुत है, बट क्वालिटी ट्रीटमेंट देने वाले लोग नहीं है।
बहुत है। Exactly.
Quality treatment, quality treatment देने वाले लोग नहीं है, क्योंकि ठीक है चलो बहुत सारे रीजंस है, उसको गवर्नमेंट के लेवल पे उसको बैकअप नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, वो तो बताने के लिए पचास एक्सक्यूज़ बता सकते हैं, बट बेसिकली मैं बोलूँगा सिंसियरली काम करने वाले बच्चे बहुत कम हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी। बहुत कम है।
उनको सिंसियरली नहीं सीखना है। जैसे मेरे पास आएंगे सब ग्लैमर देख के आएंगे, अभी आप इंटरव्यू ले रहे हो तो इनका इंटरव्यू होगा, ऐसा मेरा इंटरव्यू होगा, ये ग्लैमर देखेंगे, उसके पीछे का हार्डवर्क नहीं देखेंगे, और फिर यहाँ पर आएंगे शॉर्टकट करेंगे कि अच्छा चलो ये दवाई देना है, कैंसर हो गया तो हाँ दे दिया चलो, फिर वो फेल हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म हम्म। फेल हो जाता है।
अनफॉर्चुनेटली मैंने इतने बच्चों के लिए इतना ट्राई किया है बट वो हो नहीं पाया है आज तक। तो मेरा ये एक बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है, ये मेरा एक बड़ा, बहुत बड़ा फेलियर है कि मैं वो इंस्टीट्यूट खड़ा नहीं कर पाया, बावजूद कि मैंने हर एक प्रयास किया, कुछ नहीं छोड़ा, कुछ नहीं छोड़ा।
अच्छा।
सर, ऐसे लोगों में जो भी नए बच्चे हैं तो उनको क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
नहीं, मैं तो ये बोलूँगा कि आप पहली चीज़ है, आप अपना पोटेंशियल समझ लो। आपको सोने के खा, सोने की थाली में खाना परोसा है, आप बोल रहे हो हाथ में लेके वड़ा पाव खाना है, तो ये गलत चीज़ मत करो।
हम्म।
आप अपना पोटेंशियल समझो, आप कंसल्टेंट हो और आपके हाथ में इतना बड़ा पोटेंशियल है, आपके हाथ में इतना बड़ा साइंस दिया है, गवर्नमेंट ने आपको ऑथोराइज किया है कि आप इसको यूज़ करो, अप्लाई करो।
जी जी। जी जी। साइंस दिया हुआ है। जी।
इतना बड़ा टूल है, आप इससे मिरेकल्स कर सकते हो। तो ये समझ लो खुद का पोटेंशियल, पहली बात।
जी।
दूसरी बात है, शॉर्टकट्स मत ढूंढो। हेल्थ के बारे में शॉर्टकट्स आर ऑलवेज डेंजरस. कहीं पर भी किसी भी पेशेंट से आप खिलवाड़ मत करो, शॉर्टकट मत ढूंढो, there is no shortcut, hard work करो। और ऐसे कहा जाता है कि सिर्फ लक्ष्मी तो किसी के किसी के भी पास होती है, चोर लुटेरे के भी पास होती है, बट जो लक्ष्मी सरस्वती के पीछे आती है, हाँ, आपको दुनिया में एक स्थान देगी, तो उस सरस्वती के और उस लक्ष्मी के पीछे रहो।
जी बिल्कुल। उसकी
माने आप अपनी पैथी के ऊपर कमांड एस्टेब्लिश करो, और वो बहुत बड़ा काम है, ये इतना इजी नहीं है कि कोई भी उठेगा चलो मैंने कमांड कर लिया, पांच बुक पढ़ लिए, नहीं होता ये।
नहीं जी नहीं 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 हुआ, नहीं होता, नहीं होता।
बहुत तुमको continuously, you are a student, you remain a student, वो कंटिन्यूसली उसके पीछे हार्डवर्क करना पड़ेगा, बट उतना उसका रिवॉर्ड है।
yes जी जी जी। पर मुझे बाबूजी की कविता याद आ रही है। आपने जो कहा ना कि बाबूजी कहते हैं कि मदिरालय जाने को घर से चलता है पीने वाला, मदिरालय जाने को घर से चलता है पीने वाला, बड़ा असमंजस में है भोला भाला, अलग अलग पथ बतलाते सब, अलग अलग पथ बतलाते सब, पर मैं ये बतलाता हूं कि राह पकड़ तू एक चला चल, राह पकड़ तू एक चला चल, पा जाएगा मधुशाला, पा जाएगा मधुशाला।
हाँ जी, हाँ, या मधुशाला का सुपर।
सर एक बात पूछना चाहता हूं आपको, एक बात अ, मुझे पता चली है कि फिल्म इंडस्ट्री के अंदर एक बहुत ही बढ़िया अभिनेत्री थी, मतलब अभिनेत्री अभी भी है वो, और उसके पिताजी को कुछ ऐसे कैंसर हुआ था और उसका ट्रीटमेंट आपने किया, क्या ये बात सही है?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
मैं उस अ, अभिनेत्री का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, ना ही उनके पिताश्री का नाम लेना चाहता हूँ, लेकिन ये बात मुझे कहीं ना कहीं पता चली है, तो मैं ये सिर्फ अ, पुष्टि करना चाहता हूँ ये सही है कि नहीं।
हाँ, ये बिल्कुल सही है। अ, बहुत क्रिटिकल स्टेज था, बहुत ही क्रिटिकल स्टेज था, यानी किसी को एक्सपेक्टेड नहीं था कि ये आउटकम होगा उसका, बट फॉर्चुनेटली आज वो पूरे पूरे स्वस्थ है, पूरे नॉर्मल है एकदम, पूरा काम खुद का कर रहे हैं, पूरे नॉर्मल है, रिपोर्ट सब नॉर्मल आ गए।
जी। जी। जी।
तो I am really happy for him, really happy.
Sir एक बात बताना चाहता हूँ आपको, आपको जो नाम है मुझे उन्होंने सजेस्ट किया, आपके बारे में जो भी बातें उन्होंने बताई, और फिर मैंने सोचा कि नहीं यार एक पॉडकास्ट तो आपके साथ बनता है, क्योंकि अगर कैंसर अगर क्योर हो सकता है तो ये बात सब हमारी जो जनता है उनको पता होनी चाहिए।
हाँ जी,
लेकिन सर अभी अभी आपने ये भी बताया कि अ, ये जो अ, होम्योपैथी है 300 साल पुरानी है, तो क्या सर ये 300 साल से वही चल रहा है? इसके ऊपर ऐसा आरोप है कि इसके आगे कोई रिसर्च नहीं है।
नहीं, आपका जो वाक्य
मतलब जो 300 सालों से जो चल रहा है बस वहीं रुक गए हैं, इसके आगे जो है रिसर्च जो आगे होना चाहिए था वो नहीं होता है, ऐसा लोगों का मानना है। तो क्या कहना चाहिए आप दर्शकों को?
नहीं नहीं, आपका वाक्य मैं थोड़ा सा करेक्ट कर दूं।
जी।
रिसर्च जैसे उनको चाहिए वैसा नहीं हो रहा है।
अच्छा।
रिसर्च हमारा चालू है, रिसर्च हमारा चालू है। चलिए आपको एक वाक्य, एक, एक उदाहरण के लिए मैं आपको एक, एक सवाल पूछता हूँ कि आपके सामने चार लोग हैं, ठंडी हवा में गए या बारिश में भीग गए, तो किसी का नाक बंद हो जाएगा, किसी के नाक से पानी आएगा, किसी के राइट साइड से पानी आएगा, किसी के लेफ्ट साइड से पानी आएगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हो सकता है वो।
अब ये चारों लोगों को आप एक ही दवाई कैसे दोगे, ये मुझे बताओ।
नहीं दे सकते।
चार लोग हैं जिन्होंने आइसक्रीम खाई, एक दुकान से लेके चार लोगों ने सेम आइसक्रीम खाई, एक का गला खराब हुआ, दूसरे का सिर दर्द हुआ, तीसरे को बुखार आया और चौथे को कुछ नहीं हुआ।
जी, अलग। जी, जी। जी। गला खराब हो गया। जी, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो ये जो तीन बीमार हो गए उनके लिए एक ही दवाई आप कैसे दोगे?
अच्छा।
तो ये तीन लोगों के लिए, या जो पहले मैंने चार उदाहरण दिए, चार लोगों के लिए चार कंडीशन में अलग-अलग दवाइयाँ मैं दे सकता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मेरा रिसर्च इस लेवल तक है, इस लेवल तक है कि अगर राइट साइड में हेडेक है तो कौन सा दवाई देना चाहिए, लेफ्ट साइड में हेडेक है तो कौन सा दवाई देना चाहिए, हेडेक हो रहा है तो अगर धूप की वजह से हो रहा है तो कौन सा दवाई देना चाहिए, बारिश की वजह से हो रहा है तो कौन सा दवाई देना चाहिए, दिन में हो रहा है तो कौन सा दवाई देना चाहिए, रात में हो रहा है तो कौन सा दवाई देना चाहिए, छोटे बच्चे में कौन सा देना चाहिए, बड़े में कौन सा देना चाहिए।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, ओके।
तो इतना, इतने लेवल तक मेरा रिसर्च हो गया है।
अच्छा, ओके।
उसके आगे का रिसर्च हम day in and day out कर रहे हैं। ओनली थिंग is, क्योंकि हमारे पास उतना गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं है तो हम उसको प्रेजेंट करने के लिए हमारे पास प्लेटफॉर्म नहीं है।
अच्छा।
कोई स्टैंडर्ड प्लेटफॉर्म जो चाहिए जिसके ऊपर हम हमारा रिसर्च, इतना सारा वर्क है, इतना हम लोग प्रेजेंट करें, इतना अथॉरिटी वाला नॉन पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म हमारे पास नहीं है, इसके लिए वो रिसर्च लोगों के सामने नहीं आता।
हम्म, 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 हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। नहीं आ रहा है। अच्छा, ओके।
Sir, with best compliments from search,
ji. अरे क्या बात है सर। अच्छा।
ये शिवराज जी गोरले ने एक किताब लिखी हुई है।
ओके।
ये जैसे मैंने आपको बताया कि हम एक प्रोग्राम करते हैं, ऐसे सात आठ प्रोग्राम्स हमने किए, तो जहाँ पर हमने दस बारह कैंसर के और बाकी के भी, बट बहुत क्रिटिकल पेशेंट्स, उनको सामने बुला के प्रेजेंट किया लोगों के सामने।
जी। अच्छा। हम्म, हम्म। अच्छा।
और आप पूछो कि आपको अगर सच लगता है झूठ लगता है आप बोलो, इतना ट्रांसपेरेंसी रखा।
क्या बात है,
ऐसे पचास केसेस इसमें दिए हुए हैं।
क्या बात है सर। मैं एक किताब पढ़ता हूँ, किताब पढ़ने के बाद आपको मैं बताऊंगा कि सर मुझे इसमें क्या चीज़ अच्छी लगी, और अगर मुझे ऐसा लगा कि जो मैंने आपको सवाल पूछा वो मैंने गलत पूछा तो मैं आपको सॉरी भी बोलने वाला हूँ।
जी। <laughs>
मैं सॉरी बोलूँगा आपको, ऐसा, मुझे ऐसा लगता है तो 100%।
Most welcome.
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
Thank you so much, thank you so much.
जी जी, नमस्कार। देवी और सज्जनों, मैं ये बताना चाहता हूँ आज आपको कि डॉक्टर देशपांडे के साथ आज हमने कई सारी बातें की और उन्होंने कई सारी बातें कही। तो देवी और सज्जनों, एक बात तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है सबसे पहले होम्योपैथी अगर इलाज करते हैं, जो सबसे बड़ी बीमारी है उसका सबसे कम पैसों में इलाज हो सकता है, ये उन्होंने बताया। तो देवी और सज्जनों, आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, ये जो बेल आइकॉन का जो बटन है ज़रूर दबाइएगा। चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you much.